नमस्कार, Gorakhpur News में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ समी। जनपद में टेलर को वर्दी सिलने के लिए पुलिस से आईडी प्रूफ लेना होगा, जिसके संबंध में एसएसपी डॉक्टर गौरव ग्रोवर ने बताया कि पुलिस की वर्दी पहनकर पुलिस समाज को बदनाम करने वालों पर अंकुश लगाने के लिए सभी थाना प्रभारियों व सर्किल अफसरों को निर्देशित किया गया है कि अपने अपने थाना क्षेत्र व सर्किल क्षेत्र में पुलिस की वर्दी सिलने वाले टेलर्स व सामान बेचने वाले दुकानदारों को चिन्हित कर उन्हें निर्देशित करें कि बिना आईडी प्रूफ के वर्दी और सामान ना बेचें, ना ही सिलें। उल्लंघन करने वालों पर कड़ी कार्रवाई करें, जिससे वर्दी को बदनाम करने वाले असामाजिक तत्वों पर अंकुश लग सके। इतना ही नहीं, आईडी दिखाने के बाद ही खाकी और अन्य सामग्री देने का भी निर्देश दिया गया है। गोरखपुर में दर्जन से अधिक दुकानें हैं, शहर व कस्बों में उपलब्ध हैं, जहां पर पुलिस की वर्दी और अन्य सामग्री आसानी से उपलब्ध हो जाती है। यहां कोई भी पुलिस की वर्दी तीन से चार हजार रुपए में खरीद सकता है। एसएसपी ने सभी सर्किल अफसर व प्रभारी निरीक्षक और थानेदारों को निर्देशित किया कि वह अपने अपने थाना एरिया में पुलिस वर्दी का कपड़ा और वर्दी से संबंधित अन्य सामग्री बेचने वाले दुकानदारों को साथ ही वर्दी सिलाई करने वाले टेलर्स से संपर्क कर उन्हें चिन्हित किया जाए। लापरवाही मिलने पर उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। जब भी किसी व्यक्ति को पुलिस की वर्दी उसकी सिलाई कराए तो दुकानदार और टेलर्स उनकी आईडी प्रूफ छायाप्रति जरूर लें, ताकि अवैध तरीके से पुलिस की वर्दी धारण कर गलत कार्य करने वालों के विरुद्ध विधिक कार्रवाई की जा सके। इस संबंध में Gorakhpur News से बात करते हुए एसएसपी डॉक्टर गौरव ग्रोवर ने कहा।
देखिए, कुछ ऐसी शिकायतें प्राप्त हो रही थी कि कुछ अपराधी किस्म के लोगों द्वारा पुलिस की वर्दी का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है या धोखाधड़ी करने के लिए भी पुलिसकर्मी अपने आप को बता करके लोगों के साथ धोखाधड़ी की जा रही है। इस संबंध में सभी थाना प्रभारियों को निर्देश दिए गए हैं कि उनके थाना क्षेत्र में जहां भी पुलिस की या अन्य सुरक्षा बलों की वर्दी का कपड़ा बेचा जाता है या उसकी सिलाई होती है, तो उन संबंधित दुकानदारों को और संबंधित जो टेलर्स हैं उनको चिन्हित कर लें। उनको इस बात के बारे में जागरूक करें कि जब भी कोई व्यक्ति उनसे पुलिस या अन्य सुरक्षा बलों की कोई भी वर्दी का कपड़ा खरीदने आए या सिलवाने के लिए आए तो उसका I card की एक फ़ोटो कॉपी प्रमाणित जो कि उसके साइनशुदा हो उसको ज़रूर रखवा ले, उसके बाद ही उसको कपड़ा बेचा जाए या उसकी सिलाई की जाए। बेसिकली ये निर्देश इसलिए दिए गए हैं कि कहीं पर भी पुलिस की वर्दी या पुलिस की वर्दी से अन्य जो चीज़ें हैं उसका दुरुपयोग ना हो सके और किसी के साथ कोई धोखाधड़ी या अपराध इस तरह से कारित ना हो सके।